Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग social pharmacy का chapter number one, lecture number third, national health policy. आखिरकार हमारी गवर्नमेंट नेशनल लेवल पर है ना, राष्ट्रीय स्तर पर कैसी health policy अपना रही है अपनी जनता को आ, सारी हेल्थ या स्वास्थ्य सुविधाएं देने के लिए, है ना। तो national health policies अलग अलग कंट्री के अलग अलग हैं। तो यहां पर हम लोग अपना इंडियन पर्सपेक्टिव यानी कि इंडियन दृष्टिकोण, हमारी भारत का क्या दृष्टिकोण है national health policy को लेकर के, उनके बारे में सारी बातें यहां पर होने वाली है। ठीक है, तो आप देखते हैं कि national health policy, ओके, तो national health policy, तो इसकी देखो शुरुआत कहां से हुई, इसका जो कहते हैं ना बीज कहां से पड़ा, तो इसका जो बीज पड़ा है अल्मा आटा, इसका मैंने एक और लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है, ठीक है, हेल्थ को लेकर एक लेक्चर है हमारे पास कि अल्मा आटा जो कि कजाकिस्तान में है, वहां पर एक मीटिंग हुई थी, पूरी वर्ल्ड वाइड मीटिंग हुई थी। कब हुई थी? 1978 में। और वो मीटिंग थी इसीलिए क्योंकि पूरी दुनिया में गरीबी बहुत ज्यादा है और लोगों का हेल्थ का स्तर बहुत नीचे है। तो 1978 में emerge as a major milestone, एक मील का पत्थर की तरह साबित हुआ ये ऑफ the twentieth century, है ना। यहां पर एक डिक्लेरेशन हुआ, एक तरह से समझो कि एक संधि हुई, एक फॉर्म भरा गया और पूरी दुनिया के देशों ने इसको साइन किया, माना। In the field of public health, क्या था ये? पब्लिक हेल्थ को लेकर के एक मीटिंग हुई थी, ठीक है ना, अल्मा आटा में। And it identified primary health care as the, और इसने पाया कि primary health care as the key to the attainment of the goal of health for all. इसने पाया कि जो प्राइमरी हेल्थ है ये क्या है, होना चाहिए, गोल होना चाहिए हेल्थ फॉर ऑल। सबकी हेल्थ, सबके देश के हर सरकार की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो अपनी जनता का जो, क्योंकि गरीबी ज्यादा है तो वो अपनी जनता का क्या करे, हेल्थ फॉर ऑल, यानी कि ऐसा कुछ इस करे कि एक प्राइमरी हेल्थ केयर सुविधा हर किसी के पास तक पहुंचे, ठीक है, क्योंकि हेल्थ के ऊपर खर्चे थोड़े से ज्यादा हो जाते हैं। तो इसको देखते हुए जब संधि होगी, सारी चीजें होंगी, तो इसको देखते हुए अब क्या हुआ, इंडिया ने भी भाई यहाँ पे साइन वगैरह सब कुछ हुए। अब इसको देखते हुए क्या हुआ, national health national health policy का क्या होता है, जन्म होता है, ठीक है। National health policy of India was framed after above declaration. जब भी डिक्लेरेशन हो गया, अब बनाना था उसको, तो the ministry of health and family welfare evolved. अब ministry of health and family welfare ने इवॉल्व किया national health policy 1983 में। डेट याद रखेंगे, वन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है। पहली बार national health policy कब आई थी? 1983 में। Keeping in view the national commitment, जो नेशनल कमिटमेंट है उसका, to attain the goal हेल्थ फॉर ऑल, ठीक है, गोल तो पूरी कंट्री का सबका एक ही था, इनके लिए भी गोल क्या हुआ, हेल्थ फॉर ऑल बाय 2080, यानी कि 2000 तक, सन 2000 आने तक सबको एक हेल्थ के लिए प्राइमरी सुविधाएं है ना, प्राइमरी स्वास्थ्य केंद्र मिल जाएं, जिससे कि आदमी अपना आराम से छोटी मोटी बीमारियों का इलाज करा सके। ठीक है, तो पहली पॉलिसी कब आई, 1983 में। The policy lays stress, policy ने खास जोर दिया ऑन द प्रिवेंटिव, प्रिवेंट मतलब रोकथाम, प्रोमोटिव, प्रोमोटिव मतलब प्रोत्साहक, प्रोत्साहन देना, public health and rehabilitation, public health पर और रिहेबिलिटेशन एस्पेक्ट यानी rehabilitation of health care, public health का और रिहेबिलिटेशन मतलब जो पब्लिक हेल्थ केयर थे, थे तो लेकिन उतनी अच्छी uh, अवस्था में नहीं थे, तो उनका क्या करना था, रिहेबिलिटेशन, पुनर्वास जिसे कहा जाता है, ठीक है ना। Preventive, promotive, public health and rehabilitation aspects of health care. Health care के जो प्रावधान थे उनमें उन्होंने preventive, promotive, public health and public health को रखा और रिहेबिलिटेशन रखा किसका, हेल्थ केयर सिस्टम के। क्लियर है। अब आते हैं national health policy 1983 पर। ठीक है, क्या है, the attain to attain the objective health for all by 2080 the union ministry of health and welfare formulated national health policy 1983। तो अब कोई पूछ दे बताओ एम क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था 1983 का, हेल्थ फॉर ऑल, कब तक, 2000 तक। ठीक है, खेल खत्म। की एलिमेंट, अब उसके अलावा भी कैसे अचीव करेंगे और क्या-क्या मेन बातें थी। Creation of greater awareness of health problem, यहां पर हमें क्या करना है, हेल्थ प्रॉब्लम को जो अवेयरनेस है, जागरूकता बढ़ानी है इन द कम्युनिटी के अंदर, एंड कम्युनिटी समझते हो ना, समाज के अंदर, and means to solve the problem by the community, और हमें उसको क्या करना, कम्युनिटी के द्वारा ही उसको सॉल्व करने के साधन को ढूंढना है। भाई कम्युनिटी जब तक पार्टिसिपेट नहीं करेगी कि कैसे बीमारियां फैलती हैं, क्या हो रहा है, कम्युनिटी पार्टिसिपेट नहीं करेगी, है ना। आ, जब कोई जैसे डेंगू वगैरह फैलता है तो कहा जाता है कि भाई पानी मत इकट्ठा होने दो, ये सब मत करने दो। तो क्रिएशन ऑफ ग्रेटर अवेयरनेस, हमको कम्युनिटी में अवेयरनेस जगाना है बीमारी को लेकर के, तभी तो वो उसको रोक पाएगी। Supply of safe drinking water, drinking water की सेफ सप्लाई होनी चाहिए, एंड बेसिक सैनिटाइजेशन, सैनिटाइजेशन मतलब साफ सफाई ना, गलियों की आजकल देखा होगा नगर पालिका की तरफ से साफ सफाई चलती रहती है, नालियां साफ होती रहती है। तो basic sanitization using technologies that people can afford, उन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए जिसको पीपल अफोर्ड कर सकता है, ठीक है ना। रिडक्शन ऑफ, रिडक्शन मतलब कमी लाना, of existing imbalance in health service, जो हेल्थ सर्विसेज में इंबैलेंसेस है, इंबैलेंस मतलब समझते हो, एक तरह से कहो ऊपर नीचे कोई चीज होना या कोई चीज बैलेंस ना होना, by concentrating more on the rural health infrastructure. Imbalance है, शहर में तो अच्छा है, गांव में उतना अच्छा नहीं है, तो एक तरफ अच्छा डेवलपमेंट, एक तरफ लो डेवलपमेंट हेल्थ केयर का, ये भेदभाव हो गया, इंबैलेंस आ गया। तो उन्होंने फोकस किया कि नहीं भाई, हमें गांव का भी जो रूरल का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी अच्छा करना है। ये सब इसके वो है की एलिमेंट्स।
Establishing of dynamic health management, ठीक है ना, जो हेल्थ मैनेजमेंट है या फिर डायनेमिक किसी को दिक्कत आती है, डायनेमिक मतलब हेल्थ मैनेजमेंट को पूरा एकदम है ना, डायनेमिक मतलब होता है एकदम से active. Dynamic health management information system to support health planning and health programme implementation. Health management information system, अब इंफॉर्मेशन सिस्टम होना बहुत जरूरी है, है ना। मान लो सब कुछ आज के टाइम पे क्या कंप्यूटराइज है, जो जिस शहर में वो डाटा डाल देता है, यहाँ इतने लोग बीमार होते हैं, यहाँ पर ये बीमारी है, ये ऐसे चल रहा है, गांव में लोगों की मानसिकता ये है, इस बीमारी का ऐसा चल रहा है, यहाँ दवाइयाँ कम रहती है, सारी इंफॉर्मेशन जा रही है। उसी के हिसाब से तो हमारा हेल्थ प्रोग्राम बनेगा। अभी सारी इंफॉर्मेशन डाटा कलेक्ट होकर कहाँ पहुंचा, मेन सेंटर पे। वहां पे बैठे हुए हैं अपने लोग, है ना, पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं जो इसी फील्ड से, फार्मासिस्ट होंगे, डॉक्टर होंगे, हर कोई होगा। वो देखेगा अच्छा ये सारी बीमारियां, ये सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं हमारी कंट्री में, उसी हिसाब से फिर पॉलिसी बनाई जाती है। बात समझ में आ रही है? अब provision of legislative support to health protection and promotion, कानूनी सपोर्ट, है ना, जिस तरह से हमारा क्या कहते हैं पढ़ाई एक जन्मसिद्ध अधिकार कर दी गई, तो एक ये हेल्थ भी हमारा क्या है, एक जन्मसिद्ध अधिकार, मतलब प्राइमरी हेल्थ जो है वो सबका राइट बन गया है। To health protection and promotion, health का प्रोटेक्शन और प्रमोशन को क्या कर दिया गया, लेजिस्लेटिव सपोर्ट दे दिया गया, कानूनी रूप दे दिया गया। Concerned action to combat wide spread malnutrition, concerned action, एक कंसर्न मतलब जिससे आप ताल्लुक रखते हैं, एक एक्शन लिया गया टू कॉम्बैट, कॉम्बैट मतलब जिससे हम लड़ना चाहते हैं, wide spread of malnutrition, malnutrition मतलब खाने पीने की जो कमी है उसमें न्यूट्रिशन नहीं है। देखा होगा स्कूलों में मिड डे मील चलता है, क्यों चलता है? क्योंकि गांव का आदमी गरीब है, अपने बच्चे को वो चीज नहीं खिला पा रहा, वो रोटी आलू रोटी आलू खिला रहा है, है ना। और मिड डे मील में क्या रहता है, चने दलिया, जो काफी सारी चीजें रहती है जो पोषक तत्व होते हैं बच्चों के लिए। तो इसके ऊपर जोर देना था, इसको कॉम्बैट करना मतलब लड़ना है और उसको हराना है, किसको, माल न्यूट्रिशन को। Research in alternative method of health care delivery, ठीक है, एक वैकल्पिक, अल्टरनेटिव होता है ना, विकल्प के विकल्प, रिसर्च करना हमें एक अल्टरनेटिव मेथड के लिए, एक विकल्प के ढूंढना है हमको, किसका, हेल्थ केयर डिलीवरी की, हम कैसे हेल्थ की डिलीवरी मतलब जो हेल्थ केयर सर्विसेज है हर किसी के पास तक पहुंचा पाए, एंड लो कॉस्ट हेल्थ, और उसकी कॉस्ट भी क्या हो, कम हो, ऐसी टेक्नोलॉजी बना पाए हम लोग। Greater coordination of different system of medicine, जो डिफरेंट सिस्टम ऑफ मेडिसिन है उनका आपस में तालमेल और कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। तो इन बातों को ध्यान रखते हुए कि ये सब बातें अगर हम करेंगे तो उन्होंने सोचा कि हम अपना जो अपना मेन गोल, गोल है हेल्थ फॉर ऑल, इसको हम लोग अचीव कर लेंगे। बातें रखी गई, सब कुछ था, लेकिन बहुत सारी इसकी खामियां थी, ठीक है, उतने अच्छे तरीके से हम इंप्लीमेंट नहीं कर पाए, चीज़ें इसके अंदर अच्छी थी, ठीक है, तो उसी को मद्देनजर देखते हुए काफ़ी चीज़ें हुई भी, ऐसा नहीं कि चीज़ें नहीं हुई। फिर उसमें कुछ खामियां वगैरह थी, तो उसको देखते हुए फिर 2002 में क्या हुआ, national health policy अगली आई, तिरानवे के 83 के बाद 2002 में आई। इसके मेन ऑब्जेक्टिव देख लें क्या था, achieving an acceptable standard of good health.
of Indian population. हमको अचीव करना है, इसने मिशन रखा, ऑब्जेक्ट रखा कि हमको अचीव करना है एक एक्सेप्टेबल स्टैंडर्ड, जो स्टैंडर्ड एक्सेप्टेबल है, है ना, एक्सेप्टेबल मतलब जो स्टैंडर्ड होना चाहिए, of good health of Indian population. हर एक इंडियन में, हर एक इंडिया का एक जो स्टैंडर्ड है, इतनी हेल्थ होनी चाहिए, ठीक है, मतलब खासकर जो गरीब लोगों की बात हो रही है यहाँ पे। Decentralising public health system, public health system को डिसेंट्रलाइज कर दिया, मतलब ऐसा नहीं कि एक मेन सेंटर है ना, कि पहले क्या था, एक मेन सेंटर आपको जाना है कि एक मेन अस्पताल होता था, फिर डिसेंट्रलाइज कर दिया, उसके पार्ट बन गए, मोहल्ला clinic, primary health care centre, ठीक है ना, आशा है, मतलब इस तरह गांव देहात में एक जगह जगह पॉइंट खोल दिए गए, decentralise system by upgrading infrastructure in existing institution. कैसे हुआ ये? जो एग्जिस्टिंग, जो, ऑलरेडी मौजूद थे इंस्टीट्यूशन, मतलब जो संस्थाएं मौजूद थी, उनका क्या किया, इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड किया गया। अपग्रेड मतलब, जो चीज ऑलरेडी होती है उसमें मॉडिफाई करके चीजों को और अच्छा बना देना। इंश्योरिंग, सुनिश्चित करना, a more equitable access, equitable मतलब बराबरी, टू हेल्थ सर्विसेज। ये इंश्योर किया जाए, सुनिश्चित किया जाए कि कोई भी इंसान हो, बूढ़ा, बच्चा, गरीब, मर्द, औरत, अमीर, कोई भी हो, इक्विटेबल एक्सेस, सबको जो हेल्थ केयर सर्विस है वो बराबरी से मिले, ये नहीं कि भेदभाव हो गया, इसको मिलेगा इसको नहीं मिलेगा health care service. Across the social and geographical expanse of India, पूरी जो सोशल और ज्योग्राफिकल, हमारे समाज में थोड़ा थोड़ा भेदभाव भी है, ठीक है, तो उसको देखते हुए equitable access to health service, जो चीजें मैं लाइन करता हूं ना, ये मेन आ जाता है, एक्सेप्टेबल स्टैंडर्ड, ठीक है, डिसेंट्रलाइजिंग पब्लिक हेल्थ सिस्टम, अगर तुम ये भी लाइन लिखते आते हो जो मैं ब्रैकेट में बंद कर रहा हूं, चलेगा। इनहेंसिंग मतलब बढ़ाना, the contribution of private sector in providing health service for people who can afford to pay. हमको ये भी देखना था कि भाई हम गांव में तो कर रहे हैं, भाई गांव में एक सरकारी वाला हिसाब रहता है, वो चाहते हैं कि हम लोग प्राइवेट सेक्टर में भी अच्छा हो, जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, पे कर सकते हैं अच्छा खासा, वो प्राइवेट सेक्टर में जाकर के एटलीस्ट उसको वो सारी सुविधाएं तो मिल जाए। ऐसा तो नहीं कि उसे कोई बाहरी कंट्री में जाना पड़ रहा है, एक शहर से दूसरे शहर में जाना पड़ रहा है, हर शहर में एटलीस्ट प्राइवेट सुविधाएं तो ऐसी हों कि जो लोग पैसा खर्च कर सकते हैं अपने शहर में इलाज करा लें, कहीं दूर ना जाना पड़ जाए। गिविंग प्राइमेसी, प्राइमेसी हो गया प्रधानता, प्रधानता देनी है for prevention and first line curative initiative, हमें रोकथाम करनी है और फर्स्ट लाइन क्यूरेटिव, क्यूरेटिव मतलब उपचार का जो रहता है वो होना चाहिए। एम्फेसाइजिंग मतलब जोर देना है रैशनल यूज ऑफ ड्रग। अब रैशनल यूज ऑफ ड्रग समझते हो, तार्किक यूज ड्रग का है ना, कि ऐसे नहीं भरमार के ड्रग बांध दिए, जो होना चाहिए वही दवा मिले। Increasing access to systems of traditional medicine, increasing access, जो ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम है हम पढ़ेंगे अभी, आयुष है ना, आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी, इनको मिलाकर क्या बनाइए, आयुष बना। तो ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम की तरफ भी लोग अगर जाना चाहते हैं तो इजीली जाएं और वहां से अपना क्या कराएं, इलाज कराएं। तो ये सारे क्या थे, इसके ऑब्जेक्टिव थे। बात समझ में आ रही है? तो कहीं ना कहीं कुछ नहीं है। national health policy का मतलब क्या है, पूरी कंट्री की इनको, पूरी कंट्री की हेल्थ को अच्छा करना। अब कुछ इन्होंने टारगेट रखे, इरेडिकेशन मतलब मिटा देना है पोलियो को और यॉस को बाय 2005 की उन्होंने गोल रखा कि भाई यहाँ तक हमको पूरा पोलियो मिला दे। भाई बीच में देखा होगा 2005 तक आ, तुम लोग तो अभी शायद 22 साल यानी कि तुम लोग छोटे हो गए, तुमको आइडिया नहीं होगा, अपने मम्मी पापा से पूछना। पोलियो प्रोग्राम चले थे बड़े जबरदस्त तरीके से, हर तीन महीने में चार महीने में पोलियो पिलाई जा रही है। पोलियो को बिल्कुल जड़ से खत्म करना था और काफी हद तक, ठीक है ना, तो ये रखा कि बिल्कुल खत्म कर देना है पोलियो को। तो और यॉस, यॉस एक स्किन की बीमारी होती है, ऐसे गांठे गांठे से पड़ जाती हैं, छाले से पड़ जाते हैं, ठीक है। एलिमिनेशन ऑफ लेप्रेसी है ना, कुष्ठ रोग बोलते हैं, ये खत्म करना था 2005 तक। एलिमिनेशन ऑफ काला आजार बीमारी है। एलिमिनेशन ऑफ लिम्फेटिक फिलेरियासिस, हाथी पांव, इसको भी खत्म करना 2015 तक। ये टारगेट लेके चले, गोल लेके चले। Achieve of zero, zero level growth of H I V AIDS by 2007, 2007 तक हम चाहते थे बिल्कुल भी एच आई वी के केस ना हो। रिडक्शन ऑफ मॉर्टेलिटी, मृत्यु दर, मॉर्टेलिटी मतलब मरने की जो दर है, 50% on account of tuberculosis, malaria, other vector and water borne disease. Water borne disease, TB और मलेरिया की वजह से जो लोग मर रहे हैं उनको हमको डिक्रीज करना था कम से कम 50% तक। रिड्यूस, uh, प्रिवेलेंस ऑफ ब्लाइंडनेस, है ना, अंधापन भी बढ़ रहा था, उसको हम 0.5% तक 2010 तक कम करना चाहते थे। Reduction of infant mortality rate by 30, ये हम, uh, इससे पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं, वो ज्यादा थी। और म-, uh, mother mortality rate by 100 पर लाख, ये कितना था, मदर मॉर्टेलिटी करीब 176 के आसपास था, तो इसको हम डिक्रीज करके लेके आना चाहते थे इतना इतना बाय 2010 तक। Increase utilization of public health facility, public ज्यादा से ज्यादा जो हेल्थ फैसिलिटीज है उसको यूटिलाइज करे। फ्रॉम करंट, आज की डेट में क्या है, 20% से भी कम लोग पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी का इस्तेमाल करते हैं जो पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी होती है। हम चाहते हैं कि 2010 तक मोर देन, वो एरो उधर चला गया है ना, मतलब जितने लोग हैं 75% से ज्यादा लोग इस हेल्थ फैसिलिटी का क्या करें, इस्तेमाल करें, ये टारगेट था 2010 तक, है ना। इसलिए आजकल देखते होंगे अब सरकारी अस्पतालों में भीड़ बहुत लगने लगी है, धीरे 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 सुधार आ रहा है और आ जाएगा, नो डाउट उस लेवल का सुधार नहीं है अभी, बट बढ़ेगा धीरे धीरे, ठीक है। Establishment of an integrated system of surveillance, है ना, ये वही आ गया, इंटीग्रेटेड सिस्टम ऑफ सर्विलियंस। हमें नजर रखनी है, मान लो कि कहीं पे कुछ हो रहा है, कहीं पे कोई बीमारी अचानक से फैल गई, तो खटाक से उसका क्या किया, चढ़ाया और फैला दिया, मतलब फैला दिया मतलब ऑनलाइन भेज दिया कि भाई ये बीमारी यहाँ फैली है, ठीक है। तो सर्विलियंस नजर रखनी है। National health accounts and health statistic by 2007, health statistic मतलब वही अपना डाटा इकट्ठा करेंगे, कौन कितना बीमार था, कितने बच्चे मरे, क्या, वो सारा डाटा हमारे पास होना चाहिए। इंटीग्रेटेड सिस्टम ऑफ सर्विलियंस, इससे क्या होगा, हम लोग अपने प्रोग्राम वगैरह अच्छे से इंप्लीमेंट कर पाते हैं, देख पाते हैं हमारा प्रोग्राम किस हद तक सक्सेसफुल रहा। Increase health expenditure by government, हम ये भी चाहते हैं कि गवर्नमेंट इसका जो वो है ऑब्जेक्टिव है, गोल है कि गवर्नमेंट अपना खर्चा बढ़ाए, है ना। ग्रॉस डोमेस्टिक जो है उसका जो पूरा प्रोडक्ट है उसमें से एग्जिस्टिंग जो है 0.9% और 2% तक लेके जाए बाय 2010, यानी थोड़ा सा पैसा और बढ़ाए इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्च करने के लिए, किसमें, हेल्थ केयर सर्विसेज के लिए। Increase share of central grants to constitute at least 25% of the total health spending by 2010, ठीक है। तो जो ये था increase share of central grants, जो सेंट्रल ग्रांट्स मतलब जो पैसा दिया जा रहा है at least 25% of the total health spending, कम से कम कितना है 25% of the total health spending by 2010, 25% तक इसको बढ़वाना था। तो ये सारी चीजें क्या थे, इसके गोल थे कि किस तरीके से गोल है NHP के। इसमें अगर सारे याद ना आ रहे हैं तो 1 2 3 4 जो तुम्हें आसान आसान है, 1 2 3 4 5 6 ऐसे 6 7 याद कर लोगे। जो टफ लग रहे हैं कि या समझ में नहीं आ रही है, दिक्कत लग रही है, तो उनको छोड़ दोगे। क्लियर है बातें, बात समझ में आ गई। अब अपने लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है national health policy 2017। This is the important question, आएगा तो यहां से आएगा, बहुत ज्यादा संभावना है। पुराने वालों से क्वेश्चन नहीं आएगा, पुराने वालों की डेट आएंगी, ठीक है। तो अब देखो 2017, अब 1983, 2002 दोनों अपने अपने, अ, हिसाब से काम किया, लेकिन कुछ खामियां रह गई, तो उसको और अच्छा करने के लिए नई पॉलिसी लाई गई 2017 में। एम क्या था? The primary aim of the national health policy 2017 is to inform, inform करना है, क्लैरिफाई, स्ट्रेंथन मजबूत करना है, प्रायोरिटाइज द रोल ऑफ, है ना, क्या क्या चीजें करनी है, इन्फॉर्म करना है, क्लैरिफाई करना है, मजबूत करना है, प्रायोरिटाइज करना है the role of government, government का role in shaping health system in all its dimension, कि जो गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है, रोल ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के रोल जो शेप कर रहा है health system in all its dimension, यानी कि गवर्नमेंट की सबसे ज्यादा भूमिका है किसके लिए, हेल्थ सिस्टम में, ठीक है। इन सभी डायमेंशन में अगर उसको सुधार करना है किन किन चीजों में, ठीक है, तो यहां पर क्या होगा, एम क्या है कि गवर्नमेंट is shaping, government ही क्या करेगी, हेल्थ सिस्टम को सुधार में लेके आएगी, उसके हर एक डायमेंशन में क्या करेगी, सुधार करेगी। क्लियर है बात है ये। तो primary aim of the national health policy क्या हो गया, is to inform, clarify, strength and prioritize role of government. Government के रोल में ये चार बातें, ठीक है ना। तो गवर्नमेंट का रोल एक तरह से कहीं ना कहीं आने वाला है किसमें, प्राइमरी हेल्थ सिस्टम है या हेल्थ केयर सर्विसेज में। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, इंप्रूव। अच्छा हाँ, यहां पर देखना थोड़ा सा क्या है कि जो ये आ, आ, लिखा हुआ है ये डायरेक्ट जो पॉलिसीज हैं, जो एग्जैक्ट पॉलिसी थी वहीं से सारे सेंटेंस उठे हुए हैं, तो थोड़े से इसके जो वर्ड हैं थोड़े से टफ हैं, ठीक है ना, तो मैंने उनकी हिंदी लिखी हुई है। Improve health status through concerted ठोस पॉलिसी एक्शन, है ना, एकदम ठोस पॉलिसी एक्शन होना चाहिए कि होना ही होना है, ठीक है। In all sectors and expand preventive, promotive, वही वाली बात आ गई, क्यूरेटिव, पैलिएटिव यानी कि आराम देने वाला, and rehabilitative services provided through the public health sector with focus on quality. तो बात वही आ गई, हमें हेल्थ स्टेटस को इंप्रूव करना है कैसे, ठोस पॉलिसी एक्शन, पॉलिसी एक्शन एकदम मजबूत होनी चाहिए इन ऑल सेक्टर, हर एक सेक्टर में, और एक्सपेंड करना है प्रिवेंटिव, प्रोमोटिव, क्यूरेटिव, है ना, क्यूरेटिव मतलब ठीक करना, और पैलिएटिव और आराम देने वाला, एंड रिहेबिलिटेटिव सर्विसेज, ऐसी सर्विसेज जो पुनर्वास मतलब उनको वापस ठीक किया जाएगा, provided through the public health sector with focus on quality. और फोकस कहां रहेगा इनका, मेन क्वालिटी पर रहेगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या हो गया, इंप्रूव हेल्थ स्टेटस थ्रू ठोस पॉलिसी एक्शन।
है ना, कंसर्टेड पॉलिसी एक्शन के थ्रू हमें हेल्थ स्टेटस को क्या करना है, इंप्रूव करना है। की पॉलिसी प्रिंसिपल, प्रिंसिपल की बात करें तो professionalism, integrity and ethics, clear है। इसमें क्या क्या आने वाला है? The health policy commit, commit मतलब मजबूर है, बाध्य है, इटसेल्फ खुद में ही अपनी पॉलिसी ये बाध्य है टू हाईएस्ट प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स, ठीक है ना, कि ये जो प्रोफेशनल के जो प्रोफेशनलिज्म है, यानी कि जो प्रोफेशन होगा वो अपना स्टैंडर्ड में सबसे हाईएस्ट रहेगा, एकदम सबसे बेस्ट मतलब जो होगा अपना आउटपुट देगा। Integrity and ethics to be maintain, जो इंटीग्रिटी है, ठीक है, इंटीग्रिटी मतलब उसकी जो अखंडता है और जो उसके एथिक्स हैं, है ना, एथिक्स मतलब काम करने तरीके में कुछ एथिक्स होते हैं, वो मेंटेन होने चाहिए in the entire system of health, पूरे के पूरे हेल्थ सिस्टम में, ठीक है, हेल्थ केयर डिलीवरी। तो क्या है हमें यहां पे क्या रहेगी, integrity, ethics to be maintain in the entire system of health care. पूरे जो सिस्टम, जो हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम है पूरे कंट्री का, वहां पे इंटीग्रिटी रहेगी, अखंडता रहेगी, मतलब है ना, अखंडता। एथिक्स होंगे, कोई चीज, एथिक्स का मतलब क्या हो गया कि कोई भी चीज, अ, विद इन क्या रहेगी अपने एक तरह से कह लो जो हम लोग होते हैं ना कि जैसे हम क्या कहते हैं, एथिक्स का मतलब क्या होता है कि जो सबसे बेस्ट होता है उसके दायरे में रहेगा। To be maintain in the entire system of health care delivery in the country, supported by a credible, एक विश्वसनीय, ट्रांसपेरेंट, पारदर्शिता एंड रिस्पॉन्सिबल रेगुलेटरी एनवायरनमेंट। ऐसा एनवायरनमेंट होगा, रेगुलेटरी एनवायरनमेंट जो रेगुलेट करेगा वो कैसा होगा, विश्वसनीय होगा, ट्रांसपेरेंट होगा, ठीक है, उसकी देखरेख में ये सारे काम होने वाले हैं, ठीक है। तो प्रोफेशनलिज्म, इंटीग्रिटी और एथिक्स। एथिक्स का मतलब फिर समझते हैं हम लोग, एथिक्स का मतलब क्या होता है। एथिक्स का मतलब होता है कि हमारा जो काम करने का तरीका है वो बिल्कुल लॉ एंड ऑर्डर के हिसाब से होना चाहिए, दैट इज कॉल्ड एथिकल। इसको हम लोग क्या कहते हैं, एथिकल कहते हैं, ठीक है। नाउ इक्विटी, इक्विटी मतलब reducing inequity would mean affirmative action to reach the poorest, है ना। इनइक्विटी मतलब, इक्विटी मतलब क्या है, एफ सकारात्मक एक्शन होने चाहिए कि पुअरेस्ट जो सबसे गरीब है उसके पास तक हमारी सारी सुख सुविधाएं पहुंच जाएं बिना किसी भेदभाव के, ठीक है। इट वुड मीन, तो इसका मतलब क्या होगा इक्विटी का, it would mean minimising disparity, हमें असमानता को मिनिमाइज करना है, भेदभाव नहीं करना है। ऑन अकाउंट ऑफ, अच्छा असमानता क्या होती है, जेंडर के आधार पे, मेल फीमेल, गरीबी के आधार पे, कास्ट के आधार पे, डिसेबिलिटी के आधार पे, other form of social exclusion, जो सोशल बहिष्कार मतलब जातिवाद कह सकते हैं, and geographical barrier. Geographical barrier मतलब एक उस तरफ का साउथ का है, कोई नॉर्थ का है, इसके आधार पे हमें ये सब कुछ नहीं करना, हमें इक्विटी, अगर कोई आया है प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर में तो वो इंडियन गवर्नमेंट का है, चाहे वो कंट्री में कहीं का भी हो, कोई भी हो, एकदम उसको क्या मिलेगा, सारी सुख सुविधाएं, फैसिलिटी मिलेंगी।
अफोर्डेबिलिटी, अफोर्ड, क्या वो अफोर्ड कर सकता है? As cost of care increase, जैसे जैसे कॉस्ट ऑफ केयर इंक्रीज करेगी, affordability as a distinct form of equity require emphasise. ठीक है, अफोर्डेबिलिटी जो है कि अलग टाइप की इक्विटी आ जाएगी और इस पर भी जोर देना जरूरी है। क्यों अफोर्डेबिलिटी? क्योंकि अफोर्ड हर कोई नहीं कर सकता है जैसे जैसे कॉस्ट इंक्रीज करेगी। जैसे हम बात करें, ठीक है, कई सारी सरकारी ऐसे है ना जहां पे थोड़ा बहुत कुछ खर्चा हो ही जाता है। कैटास्ट्रॉफिक, भयंकर household health care expenditure, household का हाउस होल्ड हेल्थ केयर, जो घर में अगर बीमारियां चल रही हैं तो भयंकर जो होते हैं खर्चे होते हैं। Defined as health expenditure exceeding, अगर catastrophic household health care expenditure हो रहा है, इसका मतलब उस इंसान का 10% of its total monthly consumption expenditure है ना, 10% तक का जो उसका एक तरह से कह सकते हैं इनकम है, उसका पूरा खर्च हुआ चला जा रहा है। और 40% of its monthly non food consumption expenditure are unacceptable. ठीक है, जो उसका 10% of its total monthly consumption, जो उसका पूरा महीने का, जैसे कह रहे हैं ना खान पान का जो मतलब पूरा महीने का जो खर्चा लग जाता है, अगर उसका 10% बढ़ जाए, उसके हिसाब मान लो पूरे महीने में आपका टोटल खर्चा होता है दस हजार रुपए, तो दस हजार में से अगर 10% से ऊपर आपका खर्चा आ रहा है दवाइयों पर, तो ये अनएक्सेप्टेबल है। या फिर आपका जो खाने पीने का खर्चा है, वो मान लो खर्चा आया आपका हजार रुपए का पूरे महीने का, उसका 40% यानी कि चार सौ रुपए, और दवाई का खर्चा पांच सौ रुपए हो रहा है, तो ये अनएक्सेप्टेबल है, ऐसा नहीं होना चाहिए, इसको ध्यान रखा जाएगा। अफोर्डेबिलिटी ये चीज नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। यूनिवर्सैलिटी, यूनिवर्सैलिटी मतलब पूरी सब जगह same same. Prevention of exclusion on social, prevent करना है एक्सक्लूजन और एक्सक्लूजन मतलब बहिष्कार ऑन सोशल, इकोनॉमिक और on ground of current health status. जो करंट हेल्थ स्टेटस है उसमें हमें रोकथाम करने है, बहिष-, सोशल बेस पे अगर कोई बहिष्कार हो रहा है, इकोनॉमिक पैसों के दम पे कोई चीज बहिष्कार हो रही है, या on ground of current health status, किसी की हेल्थ स्टेटस खराब है उससे हम भेदभाव कर रहे हैं, भाई तुमको हम नहीं देखेंगे, ये कर रहे हैं, ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। यूनिवर्सलिटी लेके आनी है हमको। इन दिस बैकड्रॉप, बैकड्रॉप मतलब पृष्ठभूमि, इस पृष्ठभूमि पर systems and services are envisaged, उल्लिखित की गई है, to be design to cater, है ना। अब देखो यहाँ पे भा-, शब्दों का खेल है सारा, यही लैंग्वेज लिखी हुई है बाकायदा तुम्हारे पॉलिसी में इस तरीके से। इन दिस बैकड्रॉप, इस पृष्ठभूमि में system and services are envisaged, उल्लिखित की गई हैं, लिखी गई हैं, to be design to cater, सेवा, कैटर मतलब सेवा करेंगी, to the entire population including special group. Special group मतलब है ना जो मतलब हम लोग स-, अ, कह सकते हो जो आदिवासी हैं या कुछ और लोग हैं, ठीक है ना। तो इस पृष्ठभूमि पर ये सारी चीजें लिखी गई हैं कि यूनिवर्सैलिटी रहेगी, भेदभाव बिल्कुल नहीं होना चाहिए। Patient centred quality of care, ये सबको पता है, हमारा सारा फोकस क्या है, पेशेंट को सेंटर बीच में रख करके काम करना है। तो क्या कह रहे हैं यहां पर, gender sensitive male female, effective safe and convenient health care service to be provide with dignity and confidentiality, है ना। मेल फीमेल अलग तरह की बीमारियां होती हैं, है ना, तो डिग्निटी मतलब किसी की, मतलब किसी को ऐसी बीमारी होती है जो बताने से लोग हंस देते हैं कि अरे यार तेरे को तो ये हो गया, तो किसी के मान सम्मान में कोई चीज नहीं आनी चाहिए खराबी, कॉन्फिडेंशियलिटी रहनी चाहिए, ठीक है ना। तो जेंडर सेंसिटिव, इफेक्टिव होना चाहिए, सेफ होना चाहिए, convenient health care service to be provided with dignity, ये प्रोवाइड करवाई जाएगी डिग्निटी और कॉन्फिडेंशियलिटी के साथ, ठीक है ना, पेशेंट को ध्यान में रखते हुए। There is need to evolve and disseminate, मतलब फैलाना, इवॉल्व करना है, बढ़ाना है, फैलाना है, standards and guidelines for all level of facility, है ना, हमें हर लेवल की फैसिलिटी को चारों तरफ फैलाना है और इवॉल्व करना है। And a system to ensure that, और एक सिस्टम बनाना है जो सुनिश्चित करेगा quality of health care is not compromise, जिससे कि जो क्वालिटी ऑफ हेल्थ केयर है वो कॉम्प्रोमाइज ना हो, मतलब कि ऐसा नहीं है कि क्वालिटी गिरा दी जाए, क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज नहीं चलेगा। अकाउंटेबिलिटी, कहीं ना कहीं ना accountability, financial and performance accountability, financial and performance accountability, transparency in decision making and elimination of corruption in health care system both in public and private. एक तरह से अकाउंटेबिलिटी होगी मतलब जिम्मेदारी, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, क्या परफॉर्मेंस है, ठीक है,
ये कौन सा बता दिया?
ट्रांसपेरेंसी, ठीक है, financial and performance accountability, transparency in decision making, elimination of corruption, ये चीज मेन है। क्या है? Elimination in corruption in health care system both in public and private, दोनों में ही क्या है हमारे पास हेल्थ जो करप्शन है वो नहीं होना चाहिए, ठीक है, बात समझ में आ रही है। आगे आते हैं इंक्लूसिव पार्टनरशिप, हमें क्या है पार्टनरशिप को इंक्लूड करना है, ठीक है। पार्टनरशिप किसकी रहेगी, यानी कि सब लोगों का इसमें मिला जुला हाथ रहेगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब multi stake holders, multi stake holder मतलब जो जो लोग इसमें इन्वॉल्व है उनको स्टेक होल्डर्स कहा जाता है। Approach with partnership and participation, उनके साथ पार्टनरशिप और उनका participation of all non health ministers, जो नॉन हेल्थ मिनिस्टर्स हैं, जो हेल्थ से रिलेटेड नहीं है, उनका भी योगदान होना चाहिए। एंड कम्युनिटी, ऐसी कम्युनिटी भी इसमें क्या करेंगी, साथ देंगी। This approach would include partnership with, इस अप्रोच से क्या होगा, पार्टनरशिप हो जाएगी किसके साथ, एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, जो एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, नॉट फॉर प्रॉफिट एजेंसी, ऐसी एजेंसी जो प्रॉफिट बेस पर काम नहीं करती, एनजीओ वगैरह, and health care industry as well. इन तीनों के साथ जब पार्टनरशिप हो जाएगी तो कहीं ना कहीं ये हमारा लेवल जो है हेल्थ केयर सिस्टम वो काफी ज्यादा ऊपर उठेगा, ठीक है। मैं फिर कह रहा हूं यहाँ पे थोड़ा सा लैंग्वेज का खेल है, लैंग्वेज ऐसी लिखी हुई है, प्लूरलिज्म, प्लूरलिज्म मतलब बहुत सारी चीजें है ना, प्लूरल सिंगुलर का प्लूरल बहुत सारा, तो इससे क्या मतलब है यहाँ पर, patient who choose and when appropriate, patient जब पस-, चाहे पस-, चूज कर ले और जब उसको अप्रोप्रिएट लगे, would have access to AYUSH care provider, वो आयुष केयर प्रोवाइडर के पास भी जा सकता है। This system would also have, AYUSH पता है ना अभी आ, क्या था, आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी।
This system would also have government support, in system को भी गवर्नमेंट सपोर्ट है in research and supervision to develop and enrich their contribution to meeting the national health goal and objective through their integration practice. तो कह रहा है इन सिस्टम को गवर्नमेंट सपोर्ट है जिससे कि वो क्या करें, जो अपना कंट्रीब्यूशन दे टू मीट, जिससे कि जो नेशनल हेल्थ गोल है वो अचीव हो सके, and objective through the integration practice. Integrative है ना, मिली जुली प्रैक्टिस, सब आपस में मिलकर के काम करेंगे तो नेशनल हेल्थ गोल है जो वो इजीली अचीव हो जाएंगे। प्लूरलिज्म है ना, केवल अब एलोपैथी नहीं, सबको साथ में ले लिया गया है। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं डिसेंट्रलाइजेशन। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है चीजों को, एक होता है सेंट्रलाइजेशन की एक अधिकार, अब डिसेंट्रलाइज कर दिया, सब लोग अपना अपना डिसीजन ले सकते हैं। Decentralisation of decision making to level as a consistent with practical consideration and institutional capacity, है ना। तो यहां पर सीधी सी बात क्या हो गया, डिसेंट्रलाइजेशन कर दिया गया डिसीजन मेकिंग में, कि केवल एक डिसीजन नहीं लेगा, अलग-अलग जो हमने खोल दिया वो सब अपना अपना खुद का डिसीजन लेकर के काम करेंगी। Community participation in health planning process to be promoted side by side. Community participation, भाई कम्युनिटी का भी तो साथ होना चाहिए कि वो लोगों को क्या करे, जागरूक कराए। इन हेल्थ प्लानिंग प्रोसेस, जो हेल्थ प्लानिंग प्रोसेस है उसमें कम्युनिटी का भी पार्टिसिपेशन होना चाहिए। इस चीज को प्रमोट करना है साइड बाय साइड। ऐसा नहीं कि बस गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, भाई हम लोगों की भी जिम्मेदारी है, कम्युनिटी में रह रहे हैं हम लोग, हम सब लोगों को मिलकर काम करना है। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं डायनामिज्म एंड एडेप्टिवनेस। डायनामिज्म मतलब बदलाव और एडेप्टिवनेस, और उसके साथ उसमें ढलना, दोनों चीजें जरूरी हैं। कोई चीज गलत है या कोई चीज सही नहीं है तो उसमें डायनामिक्स मतलब चेंजेस आना जरूरी है, और फिर उसके साथ हमको ढलना है। कॉन्स्टेंटली इंप्रूविंग, यानी कि बात होगी इंप्रूविंग की, डायनामिज्म मतलब improve organisation of health care based on new knowledge and evidence with learning from communities, है ना। लगातार इंप्रूव करता हुआ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ हेल्थ केयर जो कि बेस होगा नई नॉलेज पर and evidence with learning from community, और उन साक्ष्यों पर जो कि लर्निंग हुई है कहां से, कम्युनिटी से, and from national and international knowledge, uh, knowledge partners is design. तो हमें ऐसा नहीं करना कि जो ढर्रा बना दिया वही है, हमें लगातार उसको इंप्रूव करना है, जहां से नॉलेज मिल रही है उसको इकट्ठा करके डालना है, जो नई चीज कर सकते हैं वो हम करेंगे यहाँ पर। अब ये तो हो गया इसके क्या प्रिंसिपल्स, गोल्स क्या क्या है इसके। आप गोल्स मैंने बहुत सारे लिखे हुए हैं, छह सात आठ याद कर लेना। Increase like life expectancy from 67.5 to 70, है ना। हमने देखा था कि, अ, एक नॉर्मल इंसान की जिंदा रहने के जो वो रहता है वो कितना होता है, 65 एज होती है, 67.5 होती है, उसको हम चाहते हैं 70 तक हो जाए, एक नॉर्मल इंसान अपनी जिंदगी 70 साल तक जिंदा रहे 2025 तक। Establish regular tracking of disability, establish करेगा क्या, regular tracking of disability adjusted life year, ठीक है, index as measure of burden of disease by 2022। कितने साल वो डिसेबिलिटी रहा अपनी लाइफ में एडजस्ट किया है ना, डिसेबिलिटी वाला जो कॉन्सेप्ट हमने देखा था, ठीक है, वो हमको क्या करना है, उसको कम करना है 2022 तक।
Reduction of total fertility rate, उसको बढ़ाना है 2.1 तक at national and sub national level by 2005। National fertility rate को बढ़ाना है। रिड्यूस अंडर 5 मॉर्टेलिटी रेट, अब समझ में आ रहा होगा अंडर 5 पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं अंडर 5 क्या होता है। By 2025 MMR mother mortality rate को हमें क्या करना है, 100 तक लेके आना है 2020 तक। Reduce infant mortality rate 228 by 2019 तक हमको उसको लेके आना है। रिड्यूस नियोनेटल मॉर्टेलिटी रेट, अब नियोनेटल इन्फेंट मॉर्टेलिटी सब हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया है, ठीक है ना। And still birth rate to single digit by 2025, single digit मतलब 2 4 6 बस इतना ही। Achieve and maintain elimination status of leprosy, leprosy को बिल्कुल खत्म कर देना है। Kala azar by 2007 and lymphatic filariasis and endemic pocket by 2017, kala azar और इसको भी 2017 का हमें क्या कर देना है, खत्म कर देना है। To achieve and maintain cure rate more than 85%, हम चाहते हैं जो क्यूरेटिव रेट है वो 85% से ज्यादा हो in new sputum positive patient, जो स्पुटम पॉजिटिव पेशेंट है टीबी के उनमें जो क्योर रेट है वो 85% से ज्यादा हो जाए। And reduce incidence of new cases, और टीबी के नए केस गिर जाएं। To reach elimination status by 2025, ताकि हम 2025 तक टीबी के सारा केस जड़ से खत्म कर दें। To reduce the prevalence of blindness to 0.25, blindness को हम 0.25 तक लेके आना चाहते हैं पर हजार में, ठीक है ना। To reduce premature mortality from cardiovascular disease, हम चाहते हैं प्रीमेच्योर मॉर्टेलिटी ना हो, कोई ना मरे कार्डियोवास्कुलर डिजीज से, कैंसर से, डायबिटीज से और क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज से बाय 25%, 25% तक इसमें हम गिरावट लाना चाहते हैं। Increase utilization of public health facility by 50%, हम चाहते हैं कि लोग पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी को क्या करें, यूज करें, और ये यूज करना कितना बढ़ जाए, 50% से भी ज्यादा हो जाए। एंटीनेटल केयर है ना, प्रेगनेंसी के पहले, डिलीवरी से पहले care coverage to be sustained above 90%, हम चाहते हैं कि वो 90% से ऊपर चला जाए। And skilled attendance at the birth above 90% by 2025, और गांव देहात में है ना, वहां पे हर जगह हॉस्पिटल नहीं होते, तो स्किल्ड अटेंडेंस, जो स्किल्ड लोग हैं, आशा वगैरह रहते हैं, वो वहां पे मौजूद रहें 90% से ज्यादा केसेस के टाइम पे 2025 तक हम ये चाहते हैं। More than 90% of the newborn are fully immunized, हम चाहते हैं कि 90% से ज्यादा जो बच्चे हैं न्यूबॉर्न वो फुल्ली इम्यूनाइज हो, ठीक है, बाय 2025 तक। Meet need of family planning above 90%, 90% से ज्यादा लोगों का क्या हो, फैमिली प्लानिंग तक पहुंच सके वो लोग at national and sub national level by 2025। 80% of non hypertensive and diabetic individual at household level maintain control disease state status, ठीक है ना। हम चाहते हैं 80% तक के लोग जो हाइपरटेंशन और डायबिटिक हैं वो कंट्रोल डिजीज स्टेटस तक पहुंच जाएं 2025 तक, मेंटेन कर लें इसको। Relative reduction in prevalence of current tobacco use, हम चाहते हैं जो तंबाकू का इस्तेमाल हो रहा है वो उसमें क्या है, रिडक्शन हो, कितना, 15% बाय 2020 एंड 30% बाय 2025। 40% reduction in prevalence of stunting of under 5 children by 2025, ठीक है ना। स्टंटिंग मतलब जो गंठापन रह जाता, नाटापन रह जाता, ग्रोथ नहीं हो पाती, उसे स्टंट कहते हैं। 40% तक हम चाहते हैं इसमें गिरावट आ जाए। Safe water and sanitation to all by 2020, हम चाहते हैं 2020 तक सेफ वाटर और सैनिटेशन सबको मिले, स्वच्छ भारत मिशन चल रहा है उसके लिए।
रिडक्शन ऑफ ऑक्यूपेशनल इंजरी, जो इंसान कुछ काम करता है उस काम के दौरान कुछ इंजरीज हो जाती हैं, हम चाहते हैं वो आधी हो जाए। करंट लेवल इसका क्या है, 334 पर लाख एग्रीकल्चरल वर्कर, ठीक है ना। तो यहां पर क्या है कि 334 पर लाख आज की डेट में जो है वो 334 पर लाख है एग्रीकल्चरल वर्कर के लिए, और हम चाहते हैं कि ये क्या हो जाए, इसका आधा हो जाए। तो बात समझ में आ रही है। तो यहां पर क्या है कि हम चाह रहे हैं कि ये सारे गोल हम लोग क्या करें, 2017 के अंतर्गत हम लोग क्या करें, इसको अचीव कर लें। तो हम लोग क्या चाहते हैं, जो ऑक्यूपेशनल इंजरी हो वो क्या हो जाए, आधी हो जाए। कब तक, 334, जो आज के लेवल में 334 पर लाख है वो आधी हो जाए, ठीक है ना, कब तक, 2020 तक। तो ये सारे मिशन और गोल्स थे हमारे national health policy के। तो अब हमको क्या पढ़ना है, माइंड Nurture ऐप का क्या मिशन और गोल है, ठीक है ना, और उससे आपको क्या-क्या बेनिफिट होने वाले हैं। तो देख लेते हैं माइंड Nurture ऐप का भी मिशन और गोल क्या-क्या है, आओ देखते हैं। तो आओ जानते हैं अपने माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है माइंड Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां, प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के 10 नंबर के ये आते हैं, 10 नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस 2 मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, 5 मार्क्स की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है।
सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से 15-20 क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके 100-150 क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, 1100 रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट 1100 रुपए, सेकंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से 1100 रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी 1100 रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा 92 रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.